नमस्कार दोस्तों मैं चिंदनी शर्ता ओल फार्मिंग आइडिया का होस्ट और आपका दोस्त मेरे इस यूट्यूब चेनल पर आपका स्वागत करता हूँ हम हमारे इस चेनल पर तरह तरह के पेड़, पोदे, सबजी या फल वगेरा उगाना सिखाते हैं दोस्तों मैं आज आपको एक अलग ही आइटम, एक अलग ही सबजी उगाना सिखाने जा रहा हूँ जिसका नाम है अलबी, जिसे इंगलीज में तारो कहते हैं तो आईए दोस्तों चलते हैं हमारे गार्डन की ओर जहां हम इसे उगाएंगे दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है गार्डन के अंदर जो हमारी जमीन है जहां हम इसे ग्रो करने वाले हैं जहां इसके हम सीड्स डालेंगे दोस्तों इसके सीड्स तो नहीं आते पर इसकी जो जड़े आती है उसको गाठ होती ही उसके अंदर उसके अंदर से इसका ओधा विक्सित होता है आप मेरे हाथों के अंदर देख सकते हैं कि एक गाठ है उसके अंदर नई बर्ज फूटने लगी है इसके अंदर आप देख सकते हैं जड़े भी है इसके अंदर से अलबी का ओधा बड़ा होगा दोस्तो सबसे पहले हमें जमीन को खोद लेने के बाद उस जमीन को हमें टुकडे में बाट देना है छोटे छोटे टुकडे कर देने और इसको हमें दो से तीन इच गहरा खोदना है आप कोई भी खोदने का और काटने का हाच्यार ले सकते हैं मैंने ये दंताली से इसको काटना सुरू कर दिया है इसके बड़े बड़े जो मिट्टी के टुकड़े उसको मैं तोड रहा हूँ आप देख सकते हैं मिट्टी आसानी से अलग हो रही है दोस्तो अभी गर्मी का मौसम खत्म होने आया है और मौनसुन स्टार्ट होने वाली है दोस्तो यहां आप देख सकते हैं मैंने यहां कुछ औरगेनिक खाद डाली थी तो यह काला काला जो पार्ट आपको दिख रहा है मिट्टी का उसके अंदर वो खाद के अभी भी कुछ अवसेस मोजूद है आप देख सकते कि मैं यहाँ थोड़ी गहराई से भी मिट्टी को उँचे नीचे कर रहा हूँ उपर नीचे करने से यह मिट्टी क्या अलग थलग हो जाएगी जिससे इसकी जड़ों को मिट्टी के अंदर घुसने का अच्छा मोका मिल जाएगा और इसकी ग्रोथ भी जल्दी से बढ़ेगी इसकी जड़े आसपास भी फेलेगी तो आसपास की जगह में भी जो औरगेनिक खाद डाली हुई थी उससे भी यह उसन पा लेगा और जल्दी ही बढ़ना सुरू हो जाएगा दोस्तो हमें जमीन को खोदने और तोडने के साथ-साथ इसको समानतर भी करना है और अगर कंकर पत्तर अंदर से निकले तो उसे हमें अलग कर लेना है कभी-कभी क्या होता है कि कंकर पत्तर उसको जड़े जमाने में बाधा रूप होता है इसी की वज़े से हमें उसे निकाल देना है अब दोस्तों आप देख सकते कि मैंने यहाँ सीड उसका गांट यहाँ डाली थोड़ा सा गहराई में वेसे हर गांट को अंदर डाल देना है और उसकी जो नई बट नई साखा फूटी हुई उसका भाग उपर की तरफ हो और दो गांटों के बीच के अंदर दो से तीन इच की जगा हमें रखनी है दोस्तो हमने मिट्टी पहले से ये अलग करके रखी थी और बारिक करके रखी थी इसलिए हम हाथ से ये डाल सकते हैं अंदर दोस्तो अलबी की गाड़ आपको मार्केट में जाएंगे आप सब्जी का जो मार्केट आपके पास में हो वहाँ आपको मिल सकता है अगर ना मिले तो कोई सब्जी वाले को पूछ ले और वो अगर आपको मंगा सकता है तो वो मंगवा देगा आपके लिए और उसके पाक से आप collect कर लिजिए इसको उगाना बहुत ही आसान है मिट्टी को हमें कोई दबाना वबाना नहीं है इसके बाद हमें क्या करना इसके उपर पानी का छिड़काव करना है पहले हम मिट्टी के उपर पानी हलके से छिड़केंगे और पूरी मिट्टी को भिगो देंगे इस मिट्टी को भिगो देने के बाद हमें पानी का मात्रा बढ़ानी है और हमें पूरी तरह जो उपर से नीचे तक जितनी मिट्टी हमने खो दी उसकी गहराई तक पानी पहुच जाना चाहिए इससे क्या होगा कि इस जमीन के अंदर भेज बढ़ जाएगा और इसकी जड़े जल्ली से पानी का सोसन करना सुरू कर देगा जब तक बारिश ना हो हमें दो तिन दिन के बीच में पानी देते रहना है इससे क्या होगा कि अंदर जमीन का जो भेज है वो एक रूप रह बस दोस्तो अब हमें राह देखनी कि इसके बर्ज कब बाहर निकलने लगे और पौदे के रूपने विक्सित होने लगे देखें दोस्तो ये गरमी के अंदर मैंने बोजा था इसकी वज़ए से इसके थोड़े बहुत पत्ते उगने के बाद सूख चुके हैं पर जैसे इसके बारिस का पानी इसके पास आने लगेगा इसके उपर बारिस गिरने लगेगी तो इसके सुखे पत्ते वो जड़ जाएंगे और जो नए पत्ते आएगे एकदम हरे पत्ते आएंगे देखिए दोस्तो अब बारिस का मौसम स्टार्ट हो गया है आज पूरा वीक हो गया इसको स्टार्ट हुए तो आप इसके नए पत्ते और पूराने पत्ते में फरक देख सकते हैं इसके जो नए पत्ते हैं और जो बड़े हुए हैं वो भी एकदम से हरे हो गया है दोस्तो इस पत्तो का एक अच्छा खाने का आइटम बनता है जो मैं अपनी फूर चैनल पर सेर करने वाला हूँ दोस्तो वो चैनल में जल से जल आपके सामने सेर करूँगा हमारा यह वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तो का सुक्रिया